हेलो दोस्तों, आपको पता होना चाहिए, जो महिलाएं प्रेगनेंसी के दोरान ज्यादा चीनी का यानि सुगर का सेवन करती है, उनका सिसू कैसा होता है? अक्सर महिलाएं चीनी का इस्तेमाल करती हैं, चाहे वो चाय पीने में, दही के साथ खाने में, या अन्य चीजों के साथ खाने में, पर चीनी खाना बहुत नुक्सान दे होता है एक प्रेगनेंट महिला के लिए, तो बहुत अधिक चीनी खाना कितना नुक्सान दे है, आपक आपका सिसु सुन्दर हो बुद्धिमान हो ब्रेन वाला हो आगे जाकर आपका नाम कमाए पर आपकी एक छोटी सी गलती ये सब करने से रोक देगा आपका सिसु बुद्धिमान नहीं हो पाएगा आपके सिसु का ब्रेन तेज नहीं हो पाएगा जल्दी सीखने की कोशिस नह करेगा तो चीनी खाने के क्या नुक्सान होते हैं आपको जरूरी है ये जानना जो महिलाएं गर्भावस्था के दौरान ज्यादा चीनी का सेवन करती हैं उनका सिसू तेज नहीं होता उनके बच्चों में सीखने की इस्मृती से बुरी समस्याएं पाई जाती है वो जल्दी चीनी खाना स्वस्थ के लिए काफी नुक्सान दे होता है दोस्तों चीनी के बजाए आप अधिक फल खाएं वैसे चीजों को खाएं जिससे चीनी की कमी पूरी हो जाएं क्योंकि सरीर में हरे एक कुछ का सही मात्रा में होना बहुत जरूरी होता है मीठापन के लिए आप किसी और चीज का इस्तेमाल कर सकते हैं आप खजूर का सेभन कर सकती हैं चुहारे का सेभन कर सकती हैं या अन्य चीजों को खा सकते हैं पर चीनी खाने से आपके सिसू के लिए मुश्किल भरा होगा, आपके लिए मुश्किल भरा होगा, सिसू का दिमाग तेज नहीं होगा, तो आपको चीनी खाने से बचना चाहिए, अगर आप खाना चाहती है, तो कम मात्रा में, जितना चीनी आप चाय में पीती थी, उसे आधा क कर देजिए आप खुद देखेंगे दो चार दिन के बाद आधत लग जाएगी तो चीनी को एभवाइद करना है चीनी ज्यादा नहीं खाना चीनी से आपके सिसू का दिमाग तेज नहीं होगा बलकि आपका सिसू बुद्धिमान नहीं हो पाएगा तो आपको इस बात का धिय निवाद, ठेंक्यो भरिमाज